So hello everyone, welcome to my new video. आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं दोस्तों silver and brown tone photo editing करना, वो भी सिर्फ और सिर्फ Lightroom ऐप की सहायता से। तो अगर आप भी चाहते हैं कुछ स्टेप की फ़ोटो एडिटिंग करना, वो भी बहुत ही आसान तरीके से, तो हमारे इस वीडियो को फुल वॉच करें। और प्यारे दोस्तों, यदि चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली हर लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुँच सके। तो चलिए दोस्तों, एडिटिंग स्टार्ट कर लेते हैं और मिलते हैं वीडियो के लास्ट में। सो हे गाइस, सिंपली आपको अपना Lightroom ऐप ओपन कर लेना होगा और प्यारे दोस्तों अपनी फ़ोटो को Lightroom ऐप के अंदर ऐड कर लेनी होगी। ये देखिए, हमने ये फ़ोटो ऐड कर ली है। तो आज इस फ़ोटो की एडिटिंग करेंगे। तो दोस्तों आप अपने अकॉर्डिंग से जो भी फ़ोटो एडिट करना चाहते हो उसको Lightroom ऐप के अंदर ऐड कर लेंगे। तो दोस्तों वीडियो को स्टेप बाय स्टेप ध्यान से देखना और वीडियो को बिना स्किप करे हुए लास्ट तक देखना, तभी आप लोग कुछ अच्छी एडिटिंग सीख पाएंगे। तो जैसे आप फ़ोटो को ऐड कर लेंगे, आपके इधर साइड में कुछ इस तरह से एडिटिंग के ऑप्शन खुल के आ जाएंगे। तो सिंपली आपको सबसे पहले एडिट को ऑप्शन पे टच कर लेना होगा और जैसे आप इस पे टच करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो सिंपली आपको डिटेल का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको डिटेल के ऑप्शन को क्लिक कर लेना होगा और फिर सिंपली इसकी शार्पनिंग के अमाउंट की वैल्यू को कर लेंगे प्लस ट्वेंटी और इसकी मास्किंग की वैल्यू को कर लेंगे प्लस सिक्सटीन। और फिर आपको सिंपली नॉइज का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको नॉइज के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और इसकी नॉइज रिडक्शन की वैल्यू को कर लेंगे प्लस ट्वेंटी एट और इसके कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू को कर लेंगे प्लस ट्वेंटी थ्री। और फिर सिंपली आपको कलर नॉइज का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको कलर नॉइज के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और इसकी कलर नॉइज रिडक्शन की वैल्यू को कर लेंगे प्लस ट्वेंटी नाइन और इसकी स्मूथनेस की वैल्यू को कर लेंगे प्लस सेवेंटी टू। और फिर सिंपली आपको डिटेल के ऑप्शन को कर देना होगा डन। और फिर सिंपली आपको इफेक्ट्स को ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको प्यारे दोस्तों इफेक्ट्स के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और इसकी क्लियरिटी की वैल्यू को कर लेंगे प्लस फोर्टी थ्री और इसकी डी एच की वैल्यू को कर लेंगे प्लस फोर्टी फोर और इसकी टेक्सचर की वैल्यू को कर लेंगे माइनस ट्वेंटी सेवन। और फिर सिंपली आपको विग्नेट का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको विग्नेट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और इसकी अमाउंट की वैल्यू को कर लेंगे माइनस सिक्सटी और इसकी मिड पॉइंट की वैल्यू को कर लेंगे प्लस थर्टी फोर और इसकी फीदर की वैल्यू को कर देंगे प्यारे दोस्तों प्लस एट्टी टू और इसकी हाईलाइट्स की वैल्यू को हल्का सा बढ़ा देंगे, इसको कर देंगे प्लस एटीन। और फिर सिंपली इफेक्ट्स के ऑप्शन को भी कर देंगे डन। और फिर आप लोगों को दोस्तों लाइट का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको लाइट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और इसके कॉन्ट्रास्ट की वैल्यू को कर लेंगे माइनस ट्वेंटी टू और फिर सिंपली दोस्तों इसकी हाईलाइट्स की वैल्यू को कर लेंगे प्लस ट्वेंटी सेवन और इसकी शैडोज़ की वैल्यू को हल्का सा बढ़ा देंगे, इसको कर देंगे प्लस ट्वेंटी थ्री और इसकी वाइट्स की वैल्यू को भी हल्का सा बढ़ा देंगे, इसको कर देंगे प्लस थर्टी और इसकी ब्लैक्स की वैल्यू को कर देंगे माइनस ट्वेंटी सिक्स। और फिर सिंपली आपको लाइट के ऑप्शन को भी कर देना होगा डन। और फिर आपको कलर टूल का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको कलर टूल के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। और जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो सिंपली आपको ऊपर मिक्स टूल का ऑप्शन दिख रहा होगा, प्यारे दोस्तों आपको मिक्स टूल के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा। और स्किन टोन को सही करने के लिए, फेस को गोरा करने के लिए आपको सेकेंड ऑप्शन क्लिक कर लेना होगा जो कि ऑरेंज टोन का है। और इसकी सैचुरेशन की वैल्यू को कर लेंगे माइनस ट्वेंटी टू और इसकी लुमिनेंस की वैल्यू को कर देंगे प्लस थर्टी नाइन। ये देखिए हमारा फेस है जो गोरा हो चुका है। और फिर बैकग्राउंड में कलर डालने के लिए आपको सिंपली येलो टोन को सेलेक्ट कर लेना होगा और इसकी प्यारे दोस्तों ह्यू की वैल्यू को कर लेंगे माइनस हंड्रेड और इसकी सैचुरेशन की वैल्यू को भी कर लेंगे माइनस एटीन। और फिर सिंपली आपको ग्रीन टोन को सेलेक्ट कर लेना होगा और इसकी सैचुरेशन की वैल्यू को कर लेंगे माइनस हंड्रेड और इसकी सैचुरेशन की वैल्यू को भी कर लेंगे माइनस हंड्रेड और ह्यू की वैल्यू को भी करेंगे माइनस हंड्रेड। और फिर सिंपली आपको एक्वा ब्लू टोन पे सेलेक्ट कर लेना होगा और इसकी भी सैचुरेशन की वैल्यू को कर लेंगे माइनस हंड्रेड। और फिर डार्क ब्लू टोन को सेलेक्ट कर लेंगे, इसकी भी सैचुरेशन की वैल्यू को कर लेंगे माइनस हंड्रेड। और फिर सिंपली आपको क्या क्या करना होगा, आपको डन का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर डन कर देना होगा। और फिर आपको इसकी टेम्परेचर की वैल्यू को बहुत हल्का सा बढ़ा देंगे, इसको कर देंगे प्लस नाइन और इसकी टिंट की वैल्यू को भी हल्का सा बढ़ा देंगे, इसको कर देंगे प्लस फोर और इसकी वाइब्रेंस की वैल्यू को कर देंगे प्लस एट। और फिर सिंपली आपको ऊपर कलर ग्रेडिंग का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको कलर ग्रेडिंग के ऑप्शन को टच कर लेना होगा। और फिर सिंपली जैसे आप इसको टच करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो सिंपली आपको सेलेक्ट कर लेना होगा हाईलाइट्स को ऑप्शन और इसको अपने फिंगर से कुछ इस तरह से स्क्रॉल कर लेंगे। इसको दोस्तों घसीट के कुछ इस तरह से कर लेंगे। इसकी ह्यू की वैल्यू को कर लेंगे two hundred twenty eight, saturation की वैल्यू को कर लेंगे फिफ्टी वन और फिर सिंपली आपको इसकी लुमिनेंस की वैल्यू को कर देना होगा प्लस ट्वेंटी सेवन और इसकी ब्लेंडिंग की वैल्यू को कर देंगे प्लस फिफ्टी सेवन और इसकी बैलेंस की वैल्यू को कर देंगे दोस्तों प्लस फोर्टीन। और फिर सिंपली आपको डन को ऑप्शन पे क्लिक कर देना होगा। और दोस्तों अब बहुत ध्यान से देखना, अब एक बार फिर से आपको मिक्स टूल के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और फिर येलो टोन पे क्लिक करेंगे दोबारा से और इसकी जो सैचुरेशन की वैल्यू हमने रखी थी माइनस एट्टीन, इसको कर देंगे दोस्तों इसको कर देंगे माइनस हंड्रेड और फिर सिंपली आपको डन का ऑप्शन दिख रहा होगा, इसको कर देंगे डन। और फिर इसकी वाइब्रेंस की वैल्यू को कर देंगे बढ़ा करके प्लस थर्टी थ्री और इसकी टिंट की वैल्यू को कर देंगे दोस्तों प्लस नाइनटीन और इसकी टेम्परेचर की वैल्यू को कर देंगे प्लस ट्वेंटी वन। और फिर सिंपली आपको कलर टूल के ऑप्शन को भी कर देना होगा डन। ये देखिए दोस्तों हमारी बिफोर फोटो कैसी थी और एडिट होके आफ्टर कुछ इस तरह से हो चुकी है। ये हमारी फ़ोटो परफेक्ट रूप से एडिट हो चुकी है। तो इसको गैलरी के अंदर सेव करने के लिए आपको ऊपर शेयर का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक कर लेना होगा और फिर सिंपली इसकी शो कॉपी टू डिवाइस को ऑप्शन पे क्लिक कर लेना होगा और इस पर क्लिक करते ही आपकी फ़ोटो आपकी गैलरी के अंदर सेव हो जाएगी।